तो चलिए दोस्तों आज हम आप लोग के लिए गनित का एक अद्भूत नए रहस्य लाए हैं और इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारे गनित के नए रहस्य मिलेंगे जो आपको एकदम यूनिक लगेगा क्योंकि आप सभी जानते हैं कि गनित जो है पूरा रहस्यों से भारा हुआ है और गनित में जो खोज हो चुका है जी हाँ गनित में जो खोज हो चुका है उसी खोज को अगर आप ध्यान से देखते हैं तो उसमें कहीं न कहीं एक नए रहस्य आपको मिलेगा जो की मुझे अक चुपा हुआ है तो ऐसे ही सांदार ट्रिक आपको इस चैनल के माध्यम से हमेशा मिलता रहेगा और हो सकता है आप हमारे चैनल में एक डम नय हैं हो सकता है आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हूं तो निश्चीत रूप से आप हमारे चैनल में नय है nervous तो सबसे पहले तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आकन को प्रेस करना और आल को टच कर लेना ताकि ऐसे ही पहुंती महतुपन वीडियो का नोटिफिय केसन आपको मिलता रहे तो दोस्तों आज हम जो चर्चा करने वाले है न वो है गनित का एक नया रहस्य अभी नया रहस्य क्या है फिर तो भई 4 और 5 के बारे में तो आप सभी जानते हैं कौन नी जानता है एक 2, 3, 4, 5 है न तो 4 और 5 के साथ ऐसा क्या हुआ कि इन दोनों के बीच में अगर हम कोई बंध निकालें और उसको यहां पर लिख दें तो एक गनीत का अद्भूत जादवी ट्रिक बनता है और ये वाला जादवी ट्रिक आपको नहीं बताया होगा कि चार और पांच को क्या करें उसके बाद उसके बीच में कुछ लिखा जाए तो कौन सा जादवी ट्रिक बनता है हाले कि आज जिस जादूल ट्रिक के हम बात करने वाले हैं इसका खोद बहुत पहले हो चुका है वो विशेश संख्या क्या है वो भी बताने वाला हूँ लेकिन उसमें जो अंदर में जो रहास चुपा हुआ है ये वाला रहास से आज मैं आपको बता रहा हूँ और एकदम यूनिक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके देखिए हम कुछ ऐसे चीजों पर चर्चा करने वाले हैं जो रहास्यों से भरा हुआ है कहा जाता है कि गनित एक ऐसा सब्जेक्ट है जैसे कहा जाता है कि अगर आप समुद्र में गोता लगाते हैं जितनी कहराई में जाएंगे उतने नए-नए मोती आपको मिलते जाते हैं तो वैसे ही मैं इस प्रकार के वीडियो बनाते रहता हूँ ताकि आपको बहुत सारे यूनिक वीडियो मिलते रहें इससे पहले कि हम वीडियो प्रारब करें आपको मैं बता दूँ जैसे आप 3, 6 और 9 ये जो संख्या है तीनों संख्या एकदम विसेज संख्या है और इन तीनों को मिलाकर अगर हम एक डिजिट बनाते हैं तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है यहाँ पर आप स्क्रिन में देख सकते हैं इस वीडियो में मैंने अदभूत रहस्य बताया है उसमें भी 9 में सिंपल सी बात है 9 के बारे में आप बहुत चीज़ जानते हैं लेकिन 9 के बारे में मैंने इस वीडियो में जो रहस्य बताया है न वो अदभूत है और मेरा रहाच से नहीं है भई, ये खोजा गया है और ये खोजा गया था निकोला टेसला के द्वारा, जिस पर मैंने भी स्टार से वीडियो बनाने का प्रयास के है बहुत लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, और मुझे comment कर रहे हैं कि sir ये तो एकदम unique जानकारी है तो आपने नहीं देखा को ना तो उपर में i button का link मिल जाएगा इस वीडियो को आप click कर सकते हैं या फिर वीडियो के last में भी मिल जाएगा तो इस वीडियो को जरूर देखेगा लेकिन हम इस पर चर्चनी करेंगे लेकिन इसमें जो 9 आया है यह जो 9 आया है यह है विशेश संख्या आप सभी जानते हैं कि 9 जो है एक अंखो की सबसे बड़ी सं regionsners है मतलब 9 को आप जितना बार लिखे लो वो उतनी अंखो की सबसे बड़ी संख्या बं जाती है और गनित में और भी बहुत सारे रहाश्य छुपे हुए है तो चल यह बिल्कुल देर नहीं करते हैं को रहस्यों का जो इंतजार है उसको हम बताते जा रहा है ध्यान से सुनते जाईएगा और मजह मुझा ले ते जाएगा और सब करके बताईए कि आपको कैसा लगा सबसे पहले मैं आपको यह बता दूहूं यदि हम 4 चार को और पांच को ध्यान देज़ेगा चार और पांच को इस प्रकार लिखते हैं और इनी ही दोनों को हम जोड़ दें तो कितना आएगा नौ और इसको यती हम बीच में लिख देते हैं ध्यान देज़ेगा बीच में लिख देते हैं तो हमें एक नया संख्या मिलता है चार 495 है 495 और यह unique number है लेकिन यहाँ पर रहस्य हमारा खतम नहीं हुआ इसके बाद मैं जो तरीका बताने वाला हूँ वो एकदम unique है याद रखिएगा यह 495 unique number क्यों है ध्यान दिजेगा अगर हम 4 को 9 को और 5 को अगर हम जोडते हैं है ना तो इसका योग कितना आएगा 18 आएग 9 में ही आके खतम हो रहा है अभी हमने इसका रहस्य से बताये नहीं कि वास्तों में आज हम कौन से चीज पर चर्चा करने वाले हैं हम तो केवल यह चर्चा कर रहे थे कि आज हमने क्या किया चार और 5 को जोड़ा तो कितना आया 9 आया और थात 9 एक अदभूत संख्या है जि और इस संख्या को कौन सी संख्या कहा जाता है आप लोग मुझे कमेंड करके जरूर बताएगा हालकि आप लोग इस संख्या से पहले से अगर परिचित थे तो अच्छी बात है और इस संख्या को जानते भी होंगे लेकिन आज मैं जो तरीका बता रहा हूं उसको सायद जानते होंगे लेकिन आज मैं जो पूरा ट्रिक बताऊंगा पूरा देखना यहां पर देखिए अगर 6 को 1 को 7 को और 4 को यदि हम जोडते हैं ध्यान देजेगा इनको हम जोडते हैं तो देखें 6 कितना होगा 7 7 और 7 कितना होगा 14 14 में 4 जोड़ेंगे कितना आएगा 18 करने वाले हैं और इन रहस्यों से परदा खोलने वाले हैं हाला कि यह संख्या जो है पहले से आप जानते हैं इनको क्या कहा जाता है दो संख्या जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं 6174 यह पहला संख्या हो गया और एक जिस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं 495 जी हम 495 में तो आप पहले से जानते हैं चलिए हम आपको कुछ चीजे बताते जा रहे हैं अगर ध्यान देते जाईएगा तो चलिए दोस्तों अब हम वीडियो प्राराम करते हैं यहां पर लाइट आफ वो गया था इसलिए मैं फिर से बोल रहा हूं देखे हमें क्या करना है हम आपक आपको क्या करना है कोई भी तीन अंकों की संख्या लेना है आप देखे मैंने बोला कोई भी आप कोई भी में एक सर्थ चुपा हुआ है कोई भी तीन अंकों की संख्या आप लेता हूं आप कोई भी संख्या ले सकते हैं लेकिन वो कोई भी संख्या कैसा होगा वो संख्या नहीं होना चीए, मतलब अगर आप 3, 3, 4 लेते हैं तब भी चलेगा, या फिर 4, 4, 3 लेंगे तब भी चलेगा, या फिर कुछ भी संख्या ले सकते हैं आप, आप कुछ भी संख्या ले सकते हैं, बस ये दोनों संख्या बराबर नहीं होना चीए, मतलब आप 3 अंकों की कोई भ सर्थ में नहीं लेना है नहीं तो यह गनित का जादवी ट्रिक काम नहीं करेगा याद रखिएगा ठीक है तो सबसे पहरी बात मैंने आपको समझा दिया कि आपको कोई भी संख्या ले लेना है सिख्स सेवन एट आप लेते हैं तब भी काम करेगा क्योंकि एकाई और सहकड़ा का अंक अलग अलग होना चीए ठीक है दूसरा क्या करना है आप कोई भी लगतार इस प्रकार के संख्या मतलब एक ही संख्या को नहीं लेंगे मतलब ठीक है यह आपको एलाउ नहीं करना है लगतार बोलता हूँ कई बार वीडियो में इतना सारा केमेंट आता है सर हमसे नहीं हो रहा है भई लगतार का मतलब समझे मैं क्या पो रहूँ लगतार तीन अंको को आपको लिख लेना है और संख्या बराना है अब तीन अंक लगातार मतलब तीन लिए, चार लिए या पांच, ये लगातार संख्या होना चीए, आप इसको बढ़ते करम में लिखे या घरते करम में लिखे, जैसे आप लेते हैं माले जाए, साथ लेते हैं, तो साथ के बाद आप छै लिख लिजिए और पांच लिख अब आपको समझ आ गए होगा, कि मैं आपको क्या कहना चाह रहा था, सबसे पहले आप कोई भी संख्य लेते हैं, देखे, आपको क्या करना है, उत्तर में कितना आएगा, 4, 9, 5 आएगा, जो एक अदबुत संख्या है, जिसको कॉप रेकर संख्या बोलते हैं, और ये 4, 5 और 9 को जोन करके क्या किया गया था, 4, 5, 9 हुआ था, तो 4, 9 और 5 तो हुआ था, ये संख्या हर बार आएगा, चाहे आप कुछ भी कर ले, लेकिन कैसे आएगा, देखे, आपको क्या करना है, 3 अंकों की संख्या कोई भी ले लेना है, दो प्रकार से आप लेंगे, देखे, मैं क् चार और 3, देखे, दोनों चीज़ सिखा रहा हूँ, इसमें हमेशा याद रखिए, अगर आप कोई भी लगातार 3 संख्या इस प्रकार लिखते हैं, बढ़ते करम में लिखें, उसके बाद क्या करिएगा, इस संख्या को देखे, ये बिलकुल घरते करम में है, फिर इसको बढ़ते करम में लिखें, मतलब जिस प्रकार संख्या अगर आप लगातार लिखेंगे न, और इसको बढ़ते और घरते करम में लिखेंगे न, तो बीच का संख्या वही रहता है, ज्यान देजेगा, बीच की संख्या वही रहता है, यहाँ पर ठीक है, और इसका उत्तर हम आप कोई भी तिन लगतार संखे ले लिजिए इसको घरते करम में लिखे फिर बढ़ते करम में लिखे और इनको आप घटा कर देख लिजिएगा एक सो अन्ठानवे हर बार आएगा लेकिन हमें इस पर चर्चा नहीं करना है हमें आगे इनको और बढ़ाना है आगे इसी स्टेप को और बढ़ाना है उसी परकार यहां पर देखे क्या यह भी घरते करम में है बिल्कुल घरते करम में है साथ चार और दो यह संख्या कुछ भ तो हम इसको क्या करते दो चार और साथ हमने इसको क्या कर दिया बढ़ते करम में लिखा तो ध्यान देजिए अगर संख्या शुरुवात में हमने ये लिया होता तो देखे बीच की संख्या बदल गया यहाँ पर देखे अगर संख्या ये लिए तो देखे इसको हम क्या लिख ले रहा है ठीक है आपने जो संख्या लिया है वो बढ़ते क्रम में है घरते क्रम में है या किस क्रम में है इसको आपको ध्यान दिलेना है सबसे पहले आपको क्या कर लेना है इस प्रकार आपको जमा लेना है जमाली है जमाने के बाद इसको आपको क्या करना है घटाना है यह यहां पर तो 108 आएगा लेकिन इस प्रकार के संख्या लेंगे तब 108 आएगा लेकिन 495 दोनों में ही आएगा कैसे आएगा उसके लिए वीडियो को आप ध्यान से देखते रहेगा और इस प्रेक्टिकल को आप भी करके जरूर देखेगा ठीक है जैसे यहां पर हम बात करते है इसकी बात करते हैं देखिएगा यहां पर देखिए अगर इसको हम घट आते हैं तो यहां पर एक हांसिल जाएगा उधार जाएगा मतलब है ना तो बारा हो जाएगा तो यहां पर कितना जाएगा पांच आएगा क्योंकि साथ पांच बारा हो गया यहां पर कितना बचा है ज इसमें 495 आएगा किनी यह संख्या तो एक ही बार में आ गया है अब इसको अगर आप क्या करते हैं फिर से इस प्रकार हल करते जाते हैं इस प्रकार हल करते जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपका उत्तर हर बार कितना ऐगा 495 ही आएगा जिंदगी भर यह 400 पंचानबे ही आता रहेगा ये एक ही बार में आगया है जरूरी नहीं एक बार में आये जैसे इसमें एक बार में नहीं आया है हम इसको आगे बढ़ेंगे इसको एक उदाहरन की माध्यम से अभी आपको और बताने वाला हूं ताकि आपको समझ आ सके कि संख्याएं अलग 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 आता ह यहां पर एक उधार लाएंगे तो 11 हो जाएगा, यहां पर कितना आजाएगा, यहां पर बच गया है, 7 उधार लाएगा, तो 17 हो जाएगा, तो यहां पर कितना आजाएगा, 9 आजाएगा, यहां पर एक हांसिल चला गया था, उधार चला गया था, कहा जाए, 8 बचा है, 8 में घटांगे कितना आएगा साथ ये साथ सो ब्यान भी आ गया अब इसको हम डिलिट कर देते हैं क्योंकि इसका तो ये तो पुरा खतम हो गया था इसका वीडियो बन जुका था मतलब इसका ट्रिक खतम हो गया है आगे हम इसको करके देखते हैं अब यहाँ पर जो संख्या आया है उसको हम फिर से क्या करेंगे फिर से इस प्रकार नौ साथ और दो पहले घरते करम में लिखेंगे उसके बाद उसी को हम बढ़ते करम में लिखेंगे उसके बाद फिर से घटाएंगे घटा कर देखते हैं यहाँ पर अब क्या हो गया है यह बारा हो गया है बारा में आप आपको बता रहा था कि यह 369 में भी अधभूत रहस्त चुपा हुआ है देखे कहीं कहीं यह 369 फिर आ गया है है ना मैंने जान सुन के नहीं किया अपने आप आया है तो यह गनित का अधभूत रहस्त है इसको हम फिर से क्या करेंगे घटाएंगे घरते क्रम में लिखेंगे फिर इसको बढ़ते क्रम में लिखेंगे, इस प्रकार लिख लिए, अब इसको आप घटाएए, घटा कर देखें, निश्चित्रूप से आपका उत्तर आने वाला है, जो आप लाना चाहरे है, ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे, इसको यदि हम घटाएंगे, छोटा कर लेते ह ठीक्षर को थोड़ा से, ठीक है, ताक कि समझा सके, और इसको यहाँ ले जाते है, ठीक है, अब करते हैं, इसको करते हैं, तो यहाँ पर कितना आजाएगा, यहाँ पर देखें, अगर यह उधार लाएगा, तो यहाँ पर चार आजाएगा, यहाँ पर एक उधार चलाएग 9 करेंगे तो दोस्तों अब इसको आप फिर से घटाए ये कितना हो जाएगा उधार लाएगा तो 14 हो जाएगा 14 में आपको 9 घटाना है कितना आएगा 5 आएगा यहाँ पर बचा है 4 उधार लाएगा तो 14 हो जाएगा 14 में आपको 5 घटाना है तो 9 होगा अब यहाँ पर बचा इस रूप से आपको याद रखना चीए यह जो है 495 यह तीन अंको का कॉप्रेकर संख्या है और इन संख्याओं को जोड़ते हैं तो देखें चार और पांच को आपने जोड़ा था तो नव आया था और इन सभी संख्याओं को आप जोड़ते हैं तो अठारा आएगा ठारा क आपको का कॉप्रेकर संख्या है कॉप्रेकर नंबर के बारे आप जानते होंगे यह कॉप्रेकर संख्या है और इन्हें संख्याओं को फिर से आप जोड़ते हैं तो इनका योग फिर कितना आता है 18 आता है इनके फिर जोड़ेंगे तो आपको उत्तर कितना आएगा 9 आएगा चार, दो और एक करेंगे, घरते करम में लिखेंगे, फिर इसी को हम क्या करेंगे, बढ़ते करम में लिखेंगे, अब इसको घटाएंगे, तो घटाएंगे, तो घटाएंगे, तो घटाएंगे, यह क्या हो जाएगा, ग्यारा में आपको चार घटाना है, कितना हो जाएगा, यहाँ पर 7, 4, 11 हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर कितना बच्चा है, एक बच्चा है, तो यहाँ पर कितना है, 9 है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 9 और 2, 11 हो जाएगा, यहाँ पर 3 बच्चा है, 3 में आप एक कटाएंगे, दो आएगा ये तो अभी उत्तर नहीं आया है फिर क्या करेंगे 9, 7, 2 करेंगे फिर 2, 7, 9 करेंगे फिर माइनस करेंगे बरते करम में और घरते करम में लिखते हैं इसको इस प्रकार हम यहाँ पर पहले घरते करम में फिर बरते करम में फिर घटाएंगे तो यहाँ पर कितना पर तो तीन आएगा एक उधार चिला गया है यहाँ पर चैए बचा है तो कितना जाएगा नव और साथ 16 हो जाएगा यहां पर पर फिर चीला गए है यहाँ पर कितने बचा आठ आठेंहें आप दो घट आएगा कितना आएगा तैनी शक्या निश्ची तरुप से इसके बाद तो आपको पताने कि आवसकता नहीं है, इसको जब भी आप हल करेंगे तो आपका उत्तर कितना आएगा, यहाँ पर चार आएगा, यहाँ पर नव आएगा, यहाँ पर कितना आएगा, पांच आएगा, फिर इसको हल करेंगे, तो यहाँ पर प्रेकर संख्या के बारे में सब लोग पहले जानते हैं जैसे अब आपको नया चीज मिला होगा 495 ये जो संख्या आप ले रहे थे वो 4 और 5 को जोड़कर बीज में लिखा गया था 495 बना था उसी पकार 6174 ये जो है यूनिक नंबर है इनका योग भी कितना आता है लास्ट थोड़ा से लंबा हो गया होगा कारण क्योंकि बीच में लाइन जो लाइट है जो आफ हो गया था तो इस वीडियो को मैंने फिर से बनाया है मला आधा वीडियो पहले बना लिया था आधा वीडियो बाद बनाया है दोनों को जोड़ दिया है और आपके सामने वीडियो को सांदर वीडियो को आनल ले सकते हैं लेकिन नीची में हमारे चैनल को लोगो भी दिखाएत रहा है उसको दो बार क्लिक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और बहुतर निवीटियो को साथ तब तक के लिए जैहिल जैभारत